Welcome to light of law मेरे सारे UPSI के साथियों सेलेक्टेड नॉट सेलेक्टेड सेलेक्टेड लोग अपने ज्वाइनिंग लेटर का इंतज़ार कर रहे हैं, जबकि ज्वाइनिंग लेटर आपको अभी नहीं मिलेगा। नॉट सेलेक्टेड लोग ये कह रहे हैं कि क्या court case में अभी भी कोई उम्मीद बची है? क्या उसमें कुछ हो सकता है? कोई भी चीज़ हो सकती है? और बहुत सारे साथी तो सिर्फ इसलिए मुझे याद कर रहे थे कि मैं काफ़ी दिनों से गायब था और लगातार ये अच्छा लगता है जब आप लोग पूछते हैं कि भैया आप कहाँ पे हैं, आप ठीक ठाक हैं कि नहीं हैं। कुछ लोग फ़ोन भी कर लेते हैं, आप सबका धन्यवाद। चलिए, बहुत सारी बातें हैं आप सबके लिए करने के लिए और आप सबको जानने के लिए। सेलेक्टेड लोगों के बहुत सारे क्यूरियस वाले प्रश्न हैं, क्योंकि 25, 26, 27 अलग-अलग डेट्स आ रही हैं कि ज्वाइनिंग लेटर बढ़ जाएंगे और ये सारी चीज़ें हैं। फिर ट्रेनिंग के लिए भी एक 6 दिसंबर, फिर कुछ और चल रहा है। ये सारे काफ़ी सारे डेट्स हैं, काफ़ी सारे डाउट्स हैं। आ, इससे पहले मैं आप लोगों के नाराज़गी का जवाब दे दूं कि दरअसल बात यह है कि मैं जो है पिछले कुछ दिनों से UPSI में आप ही के साथी जो हैं, हमारे साथी जो मेडिकल में जाकर के फाइनली लास्ट लास्ट में अनफिट हो गए, उनमें से बहुत सारे साथी जो हैं जिनके केसेस हम हैंडल कर रहे हैं और उसको लेकर के थोड़ा सा व्यस्तता बढ़ गई है मेरी, क्योंकि अब देखो ये सब ठीक है कि कहीं कोई एक नंबर दो नंबर से निकल गया है या ऐसा, लेकिन यहाँ मेडिकल से कोई बाहर होता है ना, आप ही का साथी है, तो बहुत बुरा लगता है। तो इसलिए हम कोई ऐसी कमी नहीं छोड़ना चाहते हैं कि हमारी किसी गलती से कोर्ट में वो बंदा हार जाए या बंदी हार जाए और यहाँ इतने करीब आकर के वो केस से निकल जाए। इसलिए हमसे जितना हो सकता है उतना हम उस मेडिकल के केस को लेकर के जितना स्ट्रांग बना सकते हैं उसी में लगे हुए थे। और उसी तैयारी के बीच में पूरा डेडिकेशन होना चाहिए, वकालत सिर्फ ऐसे नहीं होता। तो इसलिए पूरी प्लानिंग और पूरी तैयारी और उसमें बहुत सारा कुछ पढ़ना पड़ता है, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे जजमेंट्स निकालने पड़ते हैं, बहुत सारे ऑर्डर्स देखने पड़ते हैं, बहुत सारे रूल्स देखने पड़ते हैं, स्टेट के अमेंडमेंट्स देखने पड़ते हैं। तो इन सब में काफ़ी ज़्यादा व्यस्तता और काफ़ी लंबी केसों की संख्या है, इसलिए थोड़ा सा व्यस्तता और बढ़ गई थी, जिसकी वजह से आप सबके बीच में नहीं आ रहे थे। और ये प्रयास करना मेरी जिम्मेदारी भी है, क्योंकि अगर वो मेरे साथ है तो उन्हें लास्ट लास्ट तक कम से कम वहाँ तक पहुँचा दिया जाए। इससे आप लोग भी खुश भी होंगे, सब खुशी होंगे, किसी को नाराज़ नहीं होगा। चलिए अब जाते हैं, सबसे पहले कौन से टॉपिक को छोड़े, पहले केस की बात छेड़े या पहले जो है आपके ज्वाइनिंग लेटर की बात छेड़े। पहले केस की बात कर लेते हैं, क्योंकि बहुत सारे मैसेज जो है वो मुझे ये आ रहे हैं कि सर बहुत डिमोटिवेट हो रहे हैं, लगातार ऐसी चीज़ें सुनने को मिल रही है, so and so so and so, बहुत सारी चीज़ें अलग अलग माध्यमों से अलग अलग चीज़ें निकल के आ रही हैं। तो चलिए आपको पहले कुछ बातें बताते हैं। देखिए क्या नया हो गया इस केस में अगर कोर्ट में सुनवाई होती है तो कौन से ऐसे नए साक्ष्य हैं जो लेकर के आ जाएगा कोई। जितने एविडेंसेस थे ये सारे नॉट सेलेक्ट. देखिए मैं एक क्लियर आपको विजन दे रहा हूं, क्लियर सी बात है। जो री एग्जाम नॉट सेलेक्टेड साथी हैं, जो अपना आ, सोच रहे हैं, कुछ लोग अपना प्रोपेगेंडा चला रहे हैं। देखो, मेरी नज़र में अब इस UPSI केस में सिर्फ पैसा उगाही ही एकमात्र चीज़ बच गया है और जो भी चीज़ें होनी है वो हो गई हैं और जो चीज़ें होने वाली हैं वो हो जाएंगी। लेकिन अब इसमें कुछ एक्स्ट्रा एक्टिविटी आपको देखने को इसलिए नहीं मिलेगी कि जितने ग्राउंड्स इनके थे उन सारे ग्राउंड्स को ऑनरेबल कोर्ट ने सुन लिया था। चाहे री एग्जाम वाले साथियों के जितने भी ग्राउंड्स थे, चाहे वो करप्शन का था, चाहे वो चोरी का था, धांधली का था, एग्जाम में पेपर से रिलेटेड था, या फिर वीएलसी के थ्रू, वर्चुअल कंप्यूटिंग के थ्रू जो आपके नकल का मामला था, ये सारे मामले कोर्ट में रख दिए गए थे और कोर्ट ने उसको एड्रेस कर लिया था। और ये सब कुछ देखने के बाद भी कोर्ट ने ना इस भर्ती पर रोक लगाई थी और ना ही इस भर्ती की प्रक्रियाओं तक पे रोक लगाया था। कोर्ट ने इसको फर्दर कर दिया था और यही ऑर्डर किया था कि जो भी होगा अल्टीमेट फैसला हमारा मान्य होगा। तो पहली चीज़ आप यहां से नोटिस कीजिए कि इसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं है। दूसरी बात की जो रिट्स हैं उसमें डिसमिसल लगातार फाइल हो रही हैं और आपको एक शॉकिंग बात बताएं कि सरकार इसमें इतनी ज़्यादा एक्टिव है कि एडिशनल एडवोकेट जनरल तक को कोर्ट में उतार रही है। आप लोगों को बिलीव नहीं हो तो ये हमारे एक केस का ऑर्डर है, इसके चार लाइंस दिखा रहे हैं, बाकी चीज़ें गोपनीय हैं, UPSI से संबंधित है, आप लोग पढ़ लीजिए। ये इसलिए आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ ताकि आप लोग के मन में जो क्यूरियोसिटी आ रही है, जो भय आ रहा है, तो आप देख लीजिए कि सरकार कितनी ज़्यादा अग्रसर है कि एडिशनल एडवोकेट जनरल तक को कोर्ट में उतार रही है भर्ती के पक्ष में, तो आप देख सकते हैं। ठीक है, तो इसलिए मैं आप सबको कह रहा हूं कि जितना भी होलिस्टिक अप्रोच लगा ले, सरकार जिस तरीके का होलिस्टिक अप्रोच लेकर के जा रही है इस भर्ती को लेकर के, तो इसमें बहुत ही कम चांसेस हैं, क्योंकि जिन प्रॉब्लम्स को दिखाया गया है उसको कोर्ट में भर्ती बोर्ड ने उससे पहले एड्रेस कर लिया है, मैंने आपको बताया था। और साथ ही साथ ये भी चीज़ें हैं कि उन सब के ऊपर अपना काउंटर एफिडेविट और साथ में डिसमिसल भी फाइल कर दिया है। रिजॉइंडर की चीज़ें जो भी सबमिशन होनी है वो आपको कोर्ट में दिख जाएंगी। यकीन कीजिए भर्ती बोर्ड और सरकार इतना ज़्यादा इन्वॉल्व है कि इतने ताकतवर वकीलों को कोर्ट में खड़ा कर रही है जिनके आर्ग्यूमेंट्स के सामने अच्छे अच्छे लोग ध्वस्त हो जाते हैं। और ये हमारा सौभाग्य है इस UPSI में कि हमें अब ऐसा वक्त मिला जीवन में कि हमें एडिशनल एडवोकेट जनरल के सामने खड़ा होने का मौका मिला, हमें बहुत कुछ सीखने को मिला और उन्होंने बहुत कुछ सिखाया भी हमें। पर यह है कि सरकार की ये अप्रोच आप समझ लीजिए, इस ऑर्डर से आपको समझ में आ गया होगा कि इस भर्ती में अब आगे क्या होने वाला है और इसमें कोर्ट केस से री एग्जाम की कितनी उम्मीद बनती है। एसआईटी और इन्वेस्टिगेशन और जांच जो भी है सब कुछ हो चुका है और उसकी रिपोर्ट लग गई है। देखिए, लोग ये कह सकते हैं, ये ग्राउंड ले सकते हैं कि भाई भर्ती के ऊपर सवाल था और भर्ती बोर्ड के चेयरमैन या एसआईटी के हेड थे।
ये आप कह सकते हैं, लेकिन कोर्ट जो है ना उनको भर्ती बोर्ड का हेड या कुछ ये कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट मानता है कि भाई वहां पे एक संवैधानिक अधिकारी बैठा हुआ है और उसने जांच की है, उसकी निष्पक्षता पे सवाल अनटिल आपके पास कोई प्रूफ ना हो कि वो व्यक्तिगत आदमी किसी करप्शन में इन्वॉल्व है, तब तक आप उसके लॉयल्टी के ऊपर क्वेश्चन मार्क नहीं कर पाएंगे और कोर्ट इसको जो है एक्सेप्ट नहीं करेगा, डिनाइड कर देगा। ठीक है, तो अब आप यहां से इस भर्ती की दशा समझ लीजिएगा। चलिए अब सेलेक्टेड साथियों के अगले सवाल पे आ जाते हैं। सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर चैनल पे नए हैं तो। एक सवाल ये है कि क्या ज्वाइनिंग लेटर ये 25, 26, 27 को बट रही है? तो पहली बात तो ये है कि ज्वाइनिंग लेटर ये नहीं है। ज्वाइनिंग लेटर तुम लोगों के ट्रेनिंग के बाद तुम्हें मिलेगी। एडमिट कार्ड्स मिलेंगे आप लोगों को। नियुक्ति पत्र का एक आपने नोटिफिकेशन जरूर देख लिया होगा आपके ट्रेनिंग सेंटर पे जाने के लिए। और ये जो है 25, 26, 27 इसमें टेंटेटिव है, हो सकता है कि ऐसा कुछ हो। इसकी एग्जैक्ट फिगर जो है ना मैं आपको इसलिए कंफर्म नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास जो पूरा का पूरा जो मेरी बात हुई है उससे ये निकल के आया है कि 10 दिसंबर तक सबके पत्र वितरित किए जाएंगे। अब पीएचक्यू का अगर, अगर पीएससी का पहले हो जाए, आपका पहले हो जाए बात, लेकिन 10 दिसंबर तक सबके लेटर्स डिस्पैच होके हो सकता है आपको मिल जाए, या 10 दिसंबर जो है लास्ट डेडलाइन जो सरकार के द्वारा तय की गई है उस वक्त तक आपको देना है। तो ये है आपकी न्यूज़। अब बाकी अगर कल हो जाए, परसों हो जाए तो ये अच्छी बात है, आप सबके लिए बधाइयाँ। और जो भी साथी डिप्रेस हो रहे हैं, आप लोग डिप्रेस ना होइए, क्योंकि डिप्रेशन से कुछ ना होने वाला है। जिसको जो करना है कर लिया, आप लोग दरोगा बन चुके हैं और थोड़ा सा शांति का परिचय दीजिए, कुछ दिन में ट्रेनिंग पे चले जाएंगे। और देखिए अजय भाई का भी एरियर आ गया है सैलरी के साथ, साढ़े चार पाँच लाख रुपया, अच्छा अच्छा पैसा आ रहा है। आप लोग चर्चा घूमिए, ऐश कीजिए, एंजॉय कीजिए। और जो साथी नॉट सेलेक्टेड हैं वो अगली भर्ती की तैयारी भी शुरू कर दें, क्योंकि आपको लगभग 1200 के दरोगा की भर्ती देखने को मिलेगी अगले चरण में। तो आपके लिए वो भी एक अच्छा मौका है अगर आप पढ़ाई सीरियसली कर रहे हैं। अगर आप सिर्फ यही सब चीज़ों में पड़े हुए हैं कि री एग्जाम हो जाएगा ये, तो इसमें आपका नुकसान होगा। बाकी मर्जी आपकी है, अल्टीमेट आप सब लोग स्वतंत्र हैं, आप सबकी मर्जी है, आप लोग की सोच है, जैसा आप लोग चाहें सोच सकते हैं। मिलता हूँ आप लोगों से जल्दी ही अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए प्रणाम।